हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूँ कि किस तरीके से iPhone 11 को आप वाईफाई से connect कर सकते हैं या फिर किसी और के फ़ोन से भी connect करके आप इंटरनेट चला सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर यही सब बात करने वाला हूँ। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में घंटे का ऑप्शन आए तो उसे भी क्लिक कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जाना होगा डायल पैड में, डायल सॉरी फ्रेंड्स सेटिंग में। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं ये सेटिंग में आ चुका हूँ और यही सेटिंग है। उसके बाद आपको यहाँ पे वाईफाई नो कनेक्शन का ऑप्शन दिखेगा, नो कनेक्टेड, तो इस पर क्लिक करेंगे और इस पर आपको दूसरे फ़ोन में आपको hotspot को ऑन करना होगा। उसके बाद उसका नाम आ जाएगा वाई hotspot जैसे ऑन करेंगे तो। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आ, मैंने दूसरे फ़ोन में मेरा ये लिखा हुआ है ए टू जेड, यानी कि मेरा दूसरे जो फ़ोन में उसमें मैंने hotspot ऑन कर रखा है। और उसके बाद मैं क्या करूँगा, इससे connect करूँगा, ठीक है। और ये वाईफाई है, जो राउटर होता है वो टिंडा आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इससे भी आप connect कर सकते हैं। तो चलिए मैं फॉर एग्जांपल मैं इससे connect कर देता हूँ। करने के बाद आपको क्या करना होगा कि यहाँ पे आपको वो पासवर्ड डालना होगा जो कि आपने hotspot का पासवर्ड होता है। तो फॉर एग्जांपल मैंने ये डाल रखा है four L Y four L Y four L Y. आप चाहे तो पासवर्ड को यहाँ से शो तो नहीं कर सकते हैं, बट यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद वेट करेंगे, कुछ सेकंड प्रोसेस लगेगा, उसके बाद यहाँ पे connect हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्यू सेकंड में आपका connect हो चुका है। और इसी तरीके से आप connect कर सकते हैं और आप बिना किसी सिम के मदद से आप इंटरनेट चला सकते हैं वाईफाई से connect करके। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अब हमारा इंटरनेट चलने लग गया, पहले नहीं चल रहा था। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कोई भी सवाल हो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली आप लोग का रिप्लाई करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।